आज एक समाचार पत्र में एक कार्टून देखा। एक टीवी चैनल का अधिकारी एक मोहतरमा की इंटरव्यू ले रहा है और इंटरव्यू में बीच में टोकते हुए महिला से बोल रहा है कि कृपया थोड़ा और ज़ोर से चिल्लाइए, हमारे चैनल में एंकर बनने के लिए इतनी आवाज़ जो है वो पर्याप्त नहीं, कम है। मेरा इशारा आप समझ गए होंगे। आज दैनिक अर्थ प्रकाश मीडिया ग्रुप की ओर से हम उस विषय को लेकर आ रहे हैं जिसकी आजकल अखबारों में भी चर्चा है और वो देश के मीडिया के लिए है भी बहुत महत्वपूर्ण है और जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं बड़ी खेदजनक भी कही जा सकती हैं। मेरी मुराद है उन चैनलों से जो सही मुद्दों से, देश के गंभीर मुद्दों से ध्यान हटाकर लोगों को सनसनीखेज बातों की ओर ले जाते हैं और अपनी टीआरपी बढ़ाने की बात करते हैं। और अब बॉलीवुड का जो कंपनियां हैं, प्रोड्यूसर हैं, निर्माता हैं, वो कुछ जागृत हुए हैं और उन्होंने एक केस भी ऐसे चैनल पे किया है। इसी विषय को लेकर आज हमारी चर्चा है। जैसे मैंने अभी कहा कि ये जो कार्टून की मैंने बात की है, ये कार्टून जो होते हैं ये हमारे जो मीडिया के बहुत ही प्रिय और दिशा सूचक माने जाते हैं। केवल यही अखबार नहीं, अनेक दूसरे अखबार भी चीखने चिल्लाने वाले, शोर मचाने वाले टीवी चैनलों पर अपने अपने ढंग से फब्तियाँ करते देखे और सुने जा सकते हैं। इनमें हमारा जो मीडिया ग्रुप है दैनिक अर्थ प्रकाश, इसका जो अखबार है उसमें हम हर रोज़ व्यंग्यात्मक टिप्पणी करते हैं प्रथम पृष्ठ पर टेंशन खलास कॉलम के रूप में। ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि जिस पत्रकारिता या मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है, उसका दिशाहीन होना और लोगों का ध्यान देश की ज्वलंत समस्याओं से, मुद्दों से हटाकर आपराधिक घटनाओं को सनसनीखेज रंग रूप देकर सामग्री पेश करने का जो ये सिलसिला चला है, ये बहुत ही जो है दुर्भाग्यपूर्ण है और इसके परिणाम भी जो है वो अच्छे नहीं हैं। इससे पहले कि हम अपने इस विषय को आगे बढ़ाएं, आपको उदाहरण के लिए दैनिक अर्थ प्रकाश के प्रथम पृष्ठ पर प्रकाशित एक जो टेंशन खिलाफ का जो हमारा कॉलम है, उसका एक बानगी जरूर सुनाना चाहेंगे। जब लगभग सभी जांच एजेंसियां सुशांत राजपूत की प्रेमिका अभिनेत्री रिया के खिलाफ कुछ भी आपत्तिजनक नहीं ढूंढ पाई तो उन्हें जेल से रिहा करना पड़ा। इस पर अर्थ प्रकाश ने टेंशन खलास के रूप में कथित गोदी मीडिया को अपने तरीके से इस प्रकार लपेटा और लानत मारी। तो सुनिए, रिया रिहा हो ले चली, रिया रिहा हो ले चली, जर्जर असमत साथ। उसका जो, उसको जर्जर तो कर ही दी उसकी असमत, उसकी इज्जत। रिया रिहा हो ले चली, जर्जर असमत साथ, डूब मरो रे भेड़ियो, चुल्लू भर जल हाथ। भेड़िया किसकी ओर इशारा है, आप खुद ही पाठक अच्छी तरह समझ सकते हैं। खैर, हम फिर से विषय पर लौटते हैं। ऐसे चैनलों के खिलाफ बॉलीवुड आखिर उठ खड़ा हुआ है। ऐसे गोदी मीडिया ने तो तब सभी सीमाएं लांघ दी जब एक चैनल का प्रधान संपादक चिल्ला चिल्लाकर बोलता सुना गया, ओ सलमान कहाँ हो तुम, कहाँ छुपे हो, सामने आओ। इस तरह की जो बातें जो हैं वो चैनलों में दिखाई जब देने लगी तो ये मामला और भी ज़्यादा गंभीर हो गया। खैर, अब बॉलीवुड की अनेक हस्तियों, संगठनों, निर्माताओं ने जो है इन शोर मचाऊ चैनलों पर निकेल कसने का जो है नकेल कसने का इरादा किया है, उपराला किया है। बॉलीवुड के कुल अठतीस दिग्गज प्रोडक्शन हाउसेस और सिनेमा एसोसिएशन, उन्होंने कल सोमवार को दिल्ली की हाई कोर्ट में दो प्रमुख अंग्रेजी चैनलों रिपब्लिक टीवी और टाइम्स नाउ के खिलाफ और इनमें कार्यरत वरिष्ठ संपादकों के विरुद्ध याचिका दायर करके चैनलों को फिल्म उद्योग और इसके लोगों के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणियां करने से टिप्पणियां करने से रोकने की मांग की। यहाँ यह भी ज्ञात रहे कि सुशांत राजपूत की आत्महत्या की जांच को लेकर और जांच में आए ड्रग्स कनेक्शन को लेकर इन चैनलों ने जो हो हल्ला मचाया था, वो उसमें जाने माने जो अभिनेता हैं, अभिनेत्रियां हैं, उनकी बहुत छीछा लेदर हुई थी। इसी बात से जो नामचीन हस्तियां हैं, जो प्रोड्यूसर हैं, निर्माता हैं, वो खफा है।
याचिका में रिपब्लिक टीवी के प्रधान संपादक Arnab Goswami, reporter Pradeep Bhandari, Times Now के प्रधान संपादक राहुल शिवशंकर और जो ग्रुप एडिटर हैं नाविका कुमार, उनके नाम भी इस याचिका में लिए गए। इस विषय की जो गंभीरता कितनी गहरी है, इसका अनुमान आप एक ऐसी टिप्पणी से लगा सकते हैं जो याचिकाकर्ताओं की ओर से मुकदमा दायर करने वाली एक फर्म है, लीगल फर्म, जिसका नाम है डीएसके। उसने जो टिप्पणी की है वो सुनकर आप स्वयं अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये मामला कितना गंभीर है। तो सुनिए याचिका में टिप्पणी जो है क्या कहा गया उसमें। ये चैनल बॉलीवुड के लिए गंदगी, कूड़ा करकट, मैला, ड्रग्स एडिक्ट जैसे अत्यंत ही अपमानजनक शब्दों और भावों का इस्तेमाल करके मीडिया ट्रायल कर रहे हैं। ये याचिकाकर्ता ने यानी कि उस डीएसके एजेंसी के माध्यम से ये कहा और उसमें यह भी कहा है कि बॉलीवुड में फैली गंदगी को साफ करने की ज़रूरत है, यानी कि ये चैनल कह रहे हैं। याचिकाकर्ता ने ये शिकायत की है कि ये चैनल क्या कह रहे हैं बॉलीवुड के बारे में, कि जो गंदगी बॉलीवुड में फैली है इसको साफ करने की ज़रूरत है। और चैनलों ने यहाँ तक कहा है कि अरब के सभी इत्र भी जो हैं वो यहाँ फैली गंदगी और बदबू को दूर नहीं कर सकते। ये देश का सबसे गंदा उद्योग और जो बॉलीवुड एलएसडी और कोकीन से भरा हुआ है। अब देखिए, इस तरह की टिप्पणियां जब की तो वो मजबूर हुए हैं, उन्होंने हाई कोर्ट में जो याचिका दायर की है। और इस याचिका में मांग की गई है कि इन चैनलों को अमर्यादित तरीके से खबरें परोस परोसने से और बॉलीवुड हस्तियों की निजता में हस्तक्षेप करने से रोका जाए और चैनलों से कार्यक्रम आचार संहिता उन्नीस सौ चौरानवे का पालन करने के दिशा निर्देश दिए जाने की बात भी इस याचिका में की गई। अब आपको यह भी बताते चलें कि याचिका दायर करने वालों में मुख्यतः कौन है। इनमें चार बॉलीवुड एसोसिएशंस हैं, जिनके नाम हैं the Films and Television Producers Guild of India, दूसरी है the Cine and TV Artist Association, तीसरी Indian Films and TV Producers Council और स्क्रीन राइटर्स एसोसिएशन। ये तो चार एसोसिएशन हैं। और इसके अलावा याचिका दायर करने वाली चौंतीस बॉलीवुड निर्माता कंपनियां हैं।
उनमें जो प्रमुख नाम हम लेना चाहेंगे, Aamir Khan production, Ajay Devgan films, Andolan films, Anil Kapoor films and communication network, Arbaaz Khan production, Ashutosh Gowariker production, clean slate films, Nadiadwala production, Nadiadwala grandsons entertainment, Ramesh Sippy entertainment और राकेश ओम प्रकाश मेहरा पिक्चर्स आदि आदि। इस संदर्भ में यह चर्चा करना भी जो है आवश्यक है कि महाराष्ट्र पुलिस ने हाल ही में दो चैनलों पर कार्रवाई की है। उनमें संयोग की बात कहिए कि जिन चैनलों पर प्रोडक्शन कंपनियों ने, फिल्म प्रोडक्शन कंपनियों ने ये याचिका दायर की है जिनके खिलाफ, उनमें से रिपब्लिक टीवी जो है, जिसके प्रधान संपादक अर्नब गोस्वामी हैं, वो रिपब्लिक टीवी और उसके दो मराठी जो चैनल हैं वो फर्जी टीआरपी के मामले में जो है वो पाए गए हैं, पकड़े गए हैं। लेकिन आगे क्या कार्रवाई होगी, क्या निष्कर्ष निकलता है, ये देखने की बात है। खैर, जो भी याचिकाएं हो, जो भी टीआरपी हो, आपकी और हमारी मांग तो यही रहेगी, हमें विशुद्ध रूप से समाचार मिलें और विशुद्ध रूप से खबरें मिलें, ना कि हमारा ध्यान जो है गंभीर मुद्दों से हटाकर जो है इस तरह की सनसनीखेज जो बातें हैं उनकी ओर लगाया जाए। हम अपनी चर्चा को विराम देने से पहले अर्थ प्रकाश का जो मैंने पहले भी जिक्र किया, नियमित कॉलम है जो व्यंग का मुक्तक देते हैं फ्रंट पेज पर, उसकी एक बानगी जो है वो ज़रूर आपको साझी आपके साथ करना चाहेंगे। पहले उस क्या मुक्तक है, क्या व्यंग बाण है, उसके किस खबर पर है, मैं वो खबर पहले सुनाना चाहूँगा। खबर यह है, नशा निरोधक ब्यूरो की जांच बिहार चुनाव पर केंद्रित। ये एक आरोप था विपक्ष का कि जो मुंबई में सुशांत की आत्महत्या की मामले की जांच हो रही है वो मुंबई बिहार के चुनाव के मद्देनज़र की जा रही है ताकि चुनाव को भुनाया जा सके, ऐसा आरोप विपक्ष का लगा। और ये भी कि क्या सिर्फ अभिनेत्रियां ही क्यों बुलाई जा रही हैं नशे के मामले में जो जांच हो रही है, तो इसको लेकर मगरमच्छ क्यों नहीं बुलाए जा रहे, अभिनेता क्यों नहीं बुलाए जा रहे। मगरमच्छ से अभिप्राय कि वो लोग जो इस नशे का धंधा करते हैं, तस्करी करते हैं। तो इस पर चार लाइनों का मुक्तक सुनिए। जांच नशे में खोजती ग्लैमर नुमा शिकार, मुंबई की चोली खींचे, झूमन लगे बिहार। एक बार फिर, जांच नशे में खोजती ग्लैमर नुमा शिकार, मुंबई की चोली खींचे, झूमन लगे बिहार। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।